Jps higher secondary school की ऑनलाइन क्लास में एक बार फिर आप सभी प्रिय विद्यार्थियों का हार्दिक स्वागत है। -10th के प्रिय विद्यार्थियों, आपको याद होगा कि पिछले वीडियोस में मैंने आप लोगों को आपकी टेक्स्ट बुक वासंती से लेसन नंबर 4 मेरी जीवन रेखा इसे समझाना प्रारंभ किया था और साथ ही साथ मैंने इसके कुछ प्रश्नों के उत्तर भी आपको लिखाए थे। विशेषकर लघु उत्तरीय प्रश्न याद आया, 4 प्रश्न थे टोटल। आज मैं आप लोगों को दीर्घ उत्तरीय प्रश्न के उत्तर लिखाने जा रहा हूँ। आपके मोबाइल स्क्रीन पर जो पेज आएगा, हो सकता है कि उसमें अक्षर जो है आपको धुंधले दिखाई दे या छोटे दिखाई दे, तो आप कृपया करके मेरी आवाज़ को सुनिएगा, जो कि मैं वही बोलूँगा जो उसमें लिखा हुआ है। जो आंसर उस पेज में लिखे हुए हैं उसी आंसर को मैं बोल करके भी बताऊँगा, पढ़ करके भी सुनाऊँगा। तो अगर आपको दिखे, दिखाई नहीं दे रहा है या दिक्कत हो रही है तो मेरी आवाज़ को सुन करके उसे फॉलो करें और उसके बाद उसे अपनी कॉपी में नोट करें। ठीक है, तो लीजिए तैयार हो जाइए आपके लेसन 4 के दीर्घ उत्तरीय के प्रश्न, जिसका नाम है मेरी जीवन रेखा। प्रिय विद्यार्थियों, आपके मोबाइल स्क्रीन पर जो पेज आया उस पेज में आपकी किताब के चौथे पाठ का दीर्घ उत्तरीय प्रश्न वाला पेज जो है दिखाई दे रहा होगा। हालांकि ये बुक का पेज नहीं है, परंतु बुक में जो क्वेश्चन है वही क्वेश्चन आपको यहाँ नज़र आएंगे। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न के अंतर्गत पहला प्रश्न ये है कि द्विवेदी जी ने अपने लिए कौन से 4 सिद्धांत निश्चित किए और उनका पालन करने में वे कहाँ तक सफल हुए। एक बार फिर प्रश्न पढ़ देता हूँ मैं। द्विवेदी जी ने अपने लिए कौन से 4 सिद्धांत निश्चित किए और उनका पालन करने में वे कहाँ तक सफल हुए।
ठीक है, अब इसका उत्तर ध्यान से सुनिएगा। अगर जी आपको दिखाई दे रहा है तो उसमें भी देख लें, मोबाइल स्क्रीन पर, और नहीं दिखाई दे रहा है तो जो मैं पढ़ रहा हूँ या बोल रहा हूँ उसको ध्यान से सुनें। इसका उत्तर है कि द्विवेदी जी ने अपने लिए चार सिद्धांत निश्चित किए, जैसे वक्त की पाबंदी करना पहला, रिश्वत न लेना दूसरा, अपना काम ईमानदारी से करना तीसरा, और ज्ञान वृद्धि के लिए सतत प्रयत्न करते रहना ये चौथा सिद्धांत। ये चार सिद्धांत उन्होंने अपने लिए निश्चित किए थे। एक तो वक्त की पाबंदी करना, मतलब हर कार्य जो अपने समय पर करना, टाइम के पंक्चुअल होना। दूसरा दिया रिश्वत ना लेना, मतलब किसी प्रकार का अपने को डोनेशन नहीं लेना, रिश्वत नहीं लेना, घूस नहीं लेना। तीसरा है अपना काम ईमानदारी से करना, जो भी ज़िम्मेदारी सौंपी गई है उस ज़िम्मेदारी को ईमानदारी से पूरा करना, उसमें किसी प्रकार की लापरवाही या बेईमानी नहीं करना। और चौथा महत्वपूर्ण है कि ज्ञान वृद्धि के लिए निरंतर प्रयत्न करते रहना, मतलब कुछ ना कुछ सीखते रहने की लालसा मन में रखना, और जहाँ भी कुछ सीखने को मौका मिले, कुछ भी नया सीखने को मौका मिले, वो मौका हाथ से जाने नहीं देना, बल्कि उसको सीखना। तो ये चार सिद्धांत उन्होंने अपने जीवन में अपने सिद्धांत जो निश्चित किए थे। अब इनमें से तीन सिद्धांत जो है शुरू के, वक्त की पाबंदी करना, रिश्वत न लेना और अपना काम ईमानदारी से करना, इन तीन सिद्धांतों का पालन तो उन्होंने बड़ी ईमानदारी से किया और बहुत अच्छे तरीके से, सरलता से किया, क्योंकि ये तीनों कार्य जो है उनके हाथों में था। लेकिन जो चौथा सिद्धांत था, ज्ञान वृद्धि के लिए सतत प्रयत्न करना, इसके लिए वे पर्याप्त समय नहीं दे पा रहे थे, क्योंकि समय की कमी थी। समय की कमी की वजह से वे अपने ज्ञान में निरंतर वृद्धि करने में सफल नहीं हो पा रहे थे। लेकिन उसके बाद भी कोशिश करके उन्होंने इस कार्य को भी, इस सिद्धांत को भी पूरा कर दिया, उसमें भी उनको सफलता मिली। आपको याद होगा, इसमें लिखा नहीं है पर मैं आपको बता रहा हूँ, आपको याद होगा जो तार बाबू थे होशंगाबाद हरदा के उधर, तो तार बाबू के कार्य के साथ साथ वे अन्य कार्य भी किया करते थे।
पटरियाँ बिछाने का कार्य भी देखा करते थे, सड़कों का काम भी देखा करते थे और भी बहुत सारे काम देखा करते थे, क्योंकि उनमें सीखने की ललक थी, वे कुछ सीखना चाहते थे। और उसी ललक की वजह से उन्होंने तार बाबू रहते हुए भी बहुत सारे कार्य जो है, जो उनके अंडर में नहीं थे, जो उनको नहीं करना था, फिर भी उन्होंने लोगों को करते हुए देखा और देख कर के सीखा। और यही कारण था कि जब उनके अफसरों ने देखा कि इसमें, इनमें सीखने की ललक है और ये उन कार्यों को भी सीख लेते हैं जो इनकी ज़िम्मेदारी नहीं है, जो इनको करने को नहीं दिया गया है तो वे उस, उनका प्रमोशन करते गए और प्रमोशन के साथ साथ उनकी जो तनख्वाह थी वो भी बढ़ती चली गई। तो ये उनके चौथे जो सिद्धांत थे उसका नतीजा था कि वे निरंतर प्रगति करते चले गए, आगे बढ़ते चले गए। ठीक है तो एक बार फिर से इस प्रश्न का उत्तर बता दूँ मैं आपको कि द्विवेदी जी ने अपने लिए चार सिद्धांत निश्चित निश्चित किए थे, जैसे वक्त की पाबंदी करना, रिश्वत न लेना, अपना काम ईमानदारी से करना और ज्ञान वृद्धि के लिए सतत प्रयत्न करते रहना। पहले तीन सिद्धांतों के अनुकूल आचरण करना तो उनके लिए सहज था, परंतु चौथे के अनुकूल सचेष्ट रहना कठिन था, क्योंकि उन्हें इसके लिए पर्याप्त समय नहीं मिल पाता था। फिर भी सतत अभ्यास से उसमें सफलता भी उनको मिली। ठीक है, अब अगला प्रश्न जो है वो उसको आप सुनिएगा ध्यान से। सरस्वती पत्रिका का संपादन कार्य, एडिटर का कार्य द्विवेदी जी को कैसे प्राप्त हुआ? संपादक मतलब एडिटर, ठीक है, उसका कार्य जो है, उसकी ज़िम्मेदारी जो है द्विवेदी जी को कैसे प्राप्त हुई? क्योंकि उस समय हिंदी साहित्य की जो सबसे महत्वपूर्ण पत्रिका हुआ करती थी वो थी सरस्वती, और इतनी महत्वपूर्ण पत्रिका का संपादन कार्य उनको मिला, ये उनके लिए बहुत गर्व की बात थी। पर ये मिला कैसे, प्रश्न ये है। तो इसका उत्तर देखिएगा कि जब द्विवेदी जी झांसी में थे तब वहाँ के तहसीली स्कूल के एक अध्यापक ने उन्हें कोट्स की एक पुस्तक दिखाई और उस पुस्तक का नाम था तृतीय रीडर। क्या नाम था पुस्तक का? तृतीय रीडर। और उसमें उन्होंने बहुत से दोष दिखाते हुए द्विवेदी जी से उसकी आलोचना लिखकर प्रकाशित करने का आग्रह किया। उन्होंने कहा कि इसमें बहुत सारी गलतियाँ हैं, त्रुटियाँ हैं, तो उसे आप छांटिए और छांट करके आप उसे प्रकाशित कीजिए।
तो द्विवेदी जी ने वो पुस्तक ले ली और उसे अच्छे से पढ़ा और पढ़ करके उन्हें भी लगा कि हाँ वाकई में इसमें बहुत सारी गलतियाँ हैं, बहुत सारी त्रुटियाँ हैं। तो उन्होंने उसको समालोचना लिख करके, उस किताब की समालोचना लिख करके प्रकाशित कर दी। और ये जो तृतीय रीडर जो बुक थी, इसका पूरा अधिकार उस समय प्रयाग का जो इंडियन प्रेस हुआ करता था, उसको प्राप्त था। तो इंडियन प्रेस ने जब ये देखा कि कितनी अच्छी समालोचना जो है द्विवेदी जी के द्वारा प्रकाशित की गई है तो उन्होंने उससे प्रभावित होकर के सरस्वती पत्रिका का संपादन कार्य जो है द्विवेदी जी को प्रदान कर दिया। और द्विवेदी जी ने उस कार्य को बड़ी ईमानदारी के साथ आगे बढ़ाया। तो कुल मिलाकर के कह सकते हैं कि एक तहसीली स्कूल के शिक्षक के द्वारा कोर्स की एक किताब तृतीय रीडर में बहुत सारी गलतियाँ जब द्विवेदी जी को दिखाई गई और कहा गया कि इसकी आलोचना लिख करके आप प्रकाशित करें तो द्विवेदी जी ने उस पुस्तक को बड़े ध्यान से पढ़ा और उन्हें भी इस बात का एहसास हुआ कि बहुत सी इसमें त्रुटियाँ हैं, गलतियाँ हैं। तो उन्होंने उसकी समालोचना जो है प्रकाशित कर दी। समालोचना समझते हैं आप, जिसमें अच्छा और बुरा दोनों हो। तो द्विवेदी जी ने उसमें अच्छी बातें और बुरी बातें दोनों प्रकाशित कर दी लिख करके। तो उस समय इंडियन प्रेस जो है प्रयाग का बहुत ही लोकप्रिय था और उसके पास ये अधिकार था इस पुस्तक को प्रकाशित करने का। जब उनके पास ये समालोचना आई उस पुस्तक की तो वे उससे काफ़ी प्रभावित हुए और उन्होंने सरस्वती पत्रिका का संपादन कार्य जो है द्विवेदी जी को देने का निर्णय किया। उनसे अनुरोध किया कि आप इस पत्रिका का संपादन कार्य संभालें और द्विवेदी जी ने भी उसे बिना किसी हिचकिचाहट के खुशी के साथ स्वीकार कर लिया। तो इस प्रकार सरस्वती पत्रिका का संपादन कार्य द्विवेदी जी को प्राप्त हो गया। अब अगला प्रश्न है आपका, प्रश्न नंबर तीन। द्विवेदी जी को विद्यार्थी जीवन में किन किन कठिनाइयों का सामना करना पड़ा?
आपने पाठ पढ़ा है, वो पाठ पढ़ा है तो आपने ये भी देखा होगा कि द्विवेदी जी के पिता एक देहाती थे, जिनका मासिक वेतन दस रुपये था। द्विवेदी जी ने गाँव के देहाती मदरसे, जिसको स्कूल कहा जाता है, में थोड़ी सी उर्दू और घर में थोड़ी सी संस्कृत पढ़ी थी। उसके बाद जब वे तेरह वर्ष की उम्र में आए तो वे अपने घर से छब्बीस मील दूर रायबरेली के जिला स्कूल में अंग्रेजी पढ़ने गए। घर से पीठ पर आटा दाल लेकर के चलते और भूख लगने पर आटे की टिक्कियाँ बनाकर दाल के साथ ही खाते हैं। और वहाँ उस स्कूल में संस्कृत भाषा नहीं पढ़ाई जाती थी तो उन्हें मजबूर होकर के अंग्रेजी के साथ फारसी भाषा पढ़ना पड़ता था। चार वर्ष तक उन्होंने वहाँ अध्ययन किया, लेकिन बाद में घर की आर्थिक स्थिति सही नहीं होने के कारण, अच्छी नहीं होने के कारण वे उसके बाद कभी भी आगे नहीं पढ़ सके। इस प्रकार से उनका विद्यार्थी जीवन रहा। तो ये है आपके दीर्घोत्तरीय प्रश्नों के उत्तर। कुछ और प्रश्न बाकी हैं, शायद दो प्रश्न और हैं, जिसके उत्तर में कल यानी अगले दिन बताऊंगा। तो फिलहाल आपको ये तीन प्रश्न के उत्तर मैंने आपको समझाए। चूँकि पाठ आपने पढ़ा हुआ है, मैंने समझाया भी है, तो प्रश्न के उत्तर को समझने में आपको कुछ ज़्यादा कठिनाई नहीं हुई होगी। तो आप लोग इसे अपनी कॉपी में नोट कर लेना, बिना किसी देर के, बिना किसी लापरवाही के। और उसके बाद नेक्स्ट वीडियो में आपसे बाकी के बचे हुए प्रश्नों के उत्तर लेकर के उपस्थित होऊंगा। तब तक के लिए मैं आपसे विदा लेता हूँ। Have a nice day.